जी नमस्कार, हम अब तक North America के दो पार्ट्स देख चुके थे, जिनमें हम राजधानियों के साथ साथ पर्वत, पठार और वहाँ के झीलों के बारे में अध्ययन कर लिए थे। अब हमारा जो तीसरा पार्ट है वो है नदियों के ऊपर। ये तीसरा पार्ट North America को कंप्लीट करेगा। तो आज हम उत्तरी अमेरिका के जितने भी प्रमुख रूप से नदियां हैं उनके बारे में अध्ययन करेंगे। देखिए, आपके सामने पहली नदी से हम स्टार्ट करते हैं। North America में कई सारी प्रमुख रूप से नदियां हैं, जिनमें कुछ नदियां तो बहुत ही फेमस हैं, वर्ल्ड फेमस हैं। तो हम पहली नदी से स्टार्ट करते हैं। पहली नदी है रियो ग्रांडे नदी। आप देख सकते हैं रियो ग्रांडे नदी। आपने इसके पहले भी रियो ग्रांडे नदी के बारे में मुझसे सुन रखा था। ये वही रियो ग्रांडे नदी है जो North America में अमेरिका और मैक्सिको दोनों की सीमा को निर्धारित करती है। कहाँ से निकलती है, उद्गम स्थल पहले उसको देखते हैं। रॉकी पर्वत आप जानते हैं उत्तरी अमेरिका की सबसे लंबी पर्वत श्रेणी है। इसकी जो सबसे ऊंची चोटी है उसका नाम है माउंट एल्बर्ट। यहीं के दक्षिण से ये निकलती है और निकलने के बाद अमेरिका और मैक्सिको इन दोनों की सीमा को निर्धारित करती है, यानी दोनों की सीमा को होते हुए जाती है। यानी एक तरह से आप कह सकते हैं यह एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है, दो देशों को विभाजित करने वाली सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। और ये जाकर के मैक्सिको की खाड़ी यानी उत्तरी अमेरिका की या विश्व की सबसे बड़ी खाड़ी में जाकर के गिर जाती है। आप इसको फिगर से थोड़ा सा देख सकते हैं। देखिए मैं बना दे रहा हूँ। यहाँ पे ये रॉकी पर्वत है। इस रॉकी पर्वत की सबसे ऊंची चोटी माउंट एल्बर्ट यहीं से निकलती है और इन दोनों देशों की सीमा होते हुए, यानी ये एक तरफ मैक्सिको है, एक तरफ यूएसए है, इन दोनों के, और यहाँ पर आकर के गिर जाती है। वो खाड़ी का नाम क्या है? मैक्सिको की खाड़ी। दूसरी नदी है हडसन नदी, हम इसको देखते हैं। हडसन नदी जो है ये ऑपलेशियन पर्वत से निकलती है। ऑपलेशियन पर्वत यहाँ आप देख सकते हैं, ये ऑपलेशियन पर्वत है। ये निकल करके अटलांटिक महासागर में मुहाना बनाती है, यानी उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तटों पर जाकर के मुहाना बनाती है, जो कि अटलांटिक महासागर संबंधित है। जब ये हडसन नदी अपलेशियन से निकलती है तो यहाँ पर इसको न्यूयॉर्क मिलता है और न्यूयॉर्क होते हुए फिर ये चली जाती है। तो यानी न्यूयॉर्क जो शहर है वो इसी तट पर स्थित है। और ये भी जान लीजिए कि जो न्यूयॉर्क है, जहाँ पर स्टैचू ऑफ लिबर्टी बना हुआ है, ये लॉन्ग द्वीप पर स्थित है। एग्जाम में पूछा गया है। न्यूयॉर्क जिस प्रकार से मुंबई भारत की एक वित्तीय राजधानी है, उसी प्रकार से अमेरिका की वित्तीय राजधानी न्यूयॉर्क है। ठीक है, अब हम देखते हैं तीसरी नदी पोटोमैक नदी। उत्तरी अमेरिका की प्रसिद्ध नदियों में बहुत ही प्रसिद्ध नदी है पोटोमैक नदी।
इसलिए फेमस है क्योंकि पोटोमैक नदी ये भी ऑपलेशन से ही निकलती है, जहाँ से हडसन निकलती है, और ये जाकर के चेसापीक की खाड़ी में गिर जाती है, मुहाना बनाती है। ये वही चेसापीक की खाड़ी है जहाँ पर आप कह सकते हैं कि वाशिंगटन डीसी जो बसा हुआ है इसी चेसापीक की खाड़ी के जस्ट बगल में मुहाने पर ही स्थित है वो। तो वाशिंगटन डीसी, और आप ये भी जानिए कि पोटोमैक नदी जो है अमेरिका की राजधानी के मुहाने से होकर के यानी तट बना करके जाती है वाशिंगटन डीसी को। अब हम नेक्स्ट नदी देखते हैं। हाँ, एक मैं खास बात बता दूं आपको, पोटोमैक नदी खास करके जो यहाँ पर रहने वाले लोग हैं वाशिंगटन डीसी में और चेसापीक की खाड़ियों के आसपास, तो जो पोटोमैक नदी जब गुजरती है तो यहाँ पर भारत में आपको पता है बिहारी जो लोग हैं, बिहार से एक त्यौहार जो बहुत परंपरा में निकली लोगों में, छठ पूजा का, वो कहीं ना कहीं जो भारतीय अमेरिका में रहते हैं वो इसी पोटोमैक नदी के तट पर छठ पूजा करने का काम करते हैं। तो यहाँ पर छठ पूजा का काम करते हैं लोग, ठीक है। देख नेक्स्ट हम नदी देखते हैं सेंट लॉरेंस नदी। सेंट लॉरेंस नदी आप कह सकते हैं कि उत्तरी अमेरिका की ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में व्यस्ततम नदियों में से एक है, यानी बहुत ही व्यस्त नदी है। और इसी नदी पर नियाग्रा जलप्रपात मिलेगा आपको। आपने ईरी और ओंटारियो दोनों के मध्य में है स्थित ये। देखिए सेंट लॉरेंस जो नदी है वो दरअसल इसका जो मुख्य कह सकते हैं कि जो उद्गम स्थल है वो सुपीरियर झील से होकर के निकलती है। लेकिन सुपीरियर झील के जो पश्चिमी किनारे से निकलती है तो उस समय इसका नाम रहता है सेंट लुई नदी, यानी उसी नाम से इसे जानते हैं। लेकिन ये ग्रेट लेक को पार करते हुए, यानी पांच महान झीलों को पार करती है, यानी सुपीरियर, मिशिगन, ह्यूरॉन, ईरी और फिर ओंटारियो जब चली आती है, यानी ग्रेट लेक को जब ये पार कर लेती है तो ओंटारियो झील के पास जब ये पहुंचती है तो इसका नाम हो जाता है सेंट लॉरेंस नदी। यानी पहले नाम क्या था इसका? सेंट लुई नदी, और बाद में इसका नाम पड़ जाता है सेंट लॉरेंस। तो इसी सेंट लॉरेंस के नाम से ये प्रसिद्ध हो जाती है। और जब ये मुहाना बनाती है तो अटलांटिक महासागर में, तो सेंट लॉरेंस की खाड़ी में बनाती है और सेंट लॉरेंस की नदी भी है। तो ये जानिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब नेक्स्ट नदी की तरफ हम बढ़ते हैं। पांचवी नदी है हमारी मिसिसिपी नदी। यह उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी नदी तंत्र है। दरअसल इस मिसिसिपी नदी को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कई सारी नदियां इसमें सहायक रूप से आकर के मिल जाती हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण नदियां हैं। लेकिन ये समझिए कि मिसिसिपी नदी ये अपना मुहाना।
मैक्सिको की खाड़ी में बनाती है। इसकी जो सहायक नदियां हैं उसके बारे में तो हम जानेंगे ही, पहले उसको हम देखें कि ये कितने राज्यों के साथ होकर के गुजरती है। तो ये मिसिसिपी एक राज्य है, यहाँ से होती है। मिसौरी, टेनेसी, टेनेसी राज्य बहुत फेमस है। इसके अलावा इंडियाना, टेक्सास, उत्तरी अमेरिका के मुख्य भूमि पर स्थित, जो उत्तरी अमेरिका का जो पूरा क्षेत्र है, तो अलास्का के बाद दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्रफल वाला राज्य कौन सा है? टेक्सास। अलाबामा और इसके अलावा नेब्रास्का, ये बहुत छोटा है। तो इन राज्यों से होकर के गुजरती है। जब ये गुजरती है तो अप एक ऐसा दृश्य बनाती है, कहते हैं कि ये अपने डेल्टा का निर्माण करती है, वो भी किस तरीके का, ये विशाल पक्षी के पंजे की आकृति का ये डेल्टा बनाती है, यानी पक्षी के पंजे के डेल्टा बनाती है, जिसे बर्ड्स फूट डेल्टा कहते हैं। ये बहुत फेमस है। तो कौन सी नदी जो कि पक्षी के पंजे की आकृति का चिन्ह बनाती है? तो मिसिसिपी नदी। इसकी कई सारी सहायक नदियां हैं, जैसे कि मिसौरी। दरअसल मिसौरी ही नदी है जिसमें ये आकर के मिलती है मिसिसिपी, यानी मुख्य रूप से कह सकते हैं कि मिसौरी ही है जिसमें एक सहायक बनी रहती है ये। अगर हम इन दोनों की लंबाई की बात करें, मिसौरी और इसकी दोनों की, तो इन दोनों की अगर आप लंबाई बात करें तो 6680 किलोमीटर की टोटल लंबाई है मिसिसिपी और मिसौरी की। संयुक्त रूप से इसे मिसिसिपी और मिसौरी के नाम से भी जानते हैं। इसका उद्गम स्थल कहाँ पर है? तो रॉकी पर्वत श्रेणियों से निकलती है और इसकी जो सहायक नदियाँ मैंने बताया ये मिसौरी की खुद सहायक है, जैसे कि रेड नदी है, ओहायो नदी है और केंटुकी, केंटुकी नदी है। ये वही ओहायो नदी है जिसकी सहायक नदी आपको फिर आगे रेड दिखाई देगा, तो रेड की भी एक सहायक नदी है ये। अब हम नेक्स्ट की बात करते हैं कोलोराडो नदी। देख सकते हैं आप कोलोराडो नदी के बारे में। कोलोराडो नदी जो है ये रॉकी के एल्बर्ट, जो वहाँ की सबसे ऊंची चोटी है, उसके आर्द्र प्रदेश से निकलती है, उसके निकट में जो स्थित है। अमेरिका के मरुस्थल को ये पूरा पार करने के बाद ये नदी कैलिफोर्निया की खाड़ी में आकर के अपना मुहाना बना देती है। जब ये नदी इस रास्ते से गुजरती है तो कहते हैं कि जो कोलोराडो का पठार है, उस कोलोराडो के पठार के बीचों बीच से ये होकर के गुजरती है और उसमें खूब गहरा खड्ड बनाती है। गहरा खड्ड जिसको हम महाखड्ड भी कहते हैं या जिसे हम गार्ज कहते हैं, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ग्रांड कैनियन। यानी यह एक ग्रांड कैनियन यानी ग्रैंड कैनियन का क्या करता है, निर्माण करता है। ठीक है, ये विश्व की सबसे बड़ी कह सकते हैं, विश्व की सबसे चौड़ी कह सकते हैं नदी गार्ज का ये क्या करता है, निर्माण करता है।
तो चौड़ा और बड़ा जो भी आप चाहे कह सकते हैं इसको। एक नोट कर लीजिएगा आप यहाँ पर कि दुनिया में सबसे गहरी नदी गार्ज कौन सी बनाती है? तो सिंध नदी जो है दुनिया की सबसे गहरी नदी गार्ज बनाते हैं। हालांकि चौड़ी पूछा जाए, बड़ी पूछा जाए, तो आप कह सकते हैं कि कोलोराडो नदी के द्वारा कोलोराडो पठार पर बनता है, जिसको ग्रैंड कैनियन कहते हैं या ग्रैंड कैनियन कहते हैं, जो कि बड़ा और चौड़ा है, लेकिन ये सिंध नदी वाला दुनिया का सबसे गहरा नदी गार्ज है। अब हम नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। सातवां हमारे पास यूकान नदी। यूकान नदी मैकेंजी पर्वत श्रेणी से निकलती है। आप इसके पहले भी देख चुके हैं इसको, मैकेंजी पर्वत श्रेणियों के बारे में। और ये बेरिंग जो सागर है, जहाँ से बेरिंग जल संधि भी गुजरती है, तो वहां पर ये अपना मुहाना बनाने का काम करती है। इसके बाद है मैकेंजी नदी। मैकेंजी नदी ये ग्रेट स्लेव झील से निकलती है। मैंने पहले ही आपको बताया था कि कनाडा में बहुत कई सारी प्रमुख रूप से झीलें हैं, जैसे कि Great Bear, Great Slave, Athabasca, Winnipeg, Reindeer. तो उसी में से एक झील है ग्रेट स्लेव झील, यहीं से निकलती है, ब्यूफोर्ट सागर में अपना जाकर के मुहाना बनाती है। एग्जाम में पूछा जा सकता है, याद रखिएगा। कनाडा की सबसे लंबी नदी कौन सी है? मैकेंजी नदी। तो ये पूरे कनाडा की सबसे लंबी नदी है। नेक्स्ट नदी है कोलंबिया नदी। कोलंबिया नदी जो है ये रॉकी पर्वत से निकलती है, यानी रॉकी पर्वत की जो श्रेणियां हैं वहीं से निकलती है और ये अपना मुहाना बनाती है प्रशांत महासागर में। आर्थिक दृष्टिकोण से अगर आप देखेंगे तो उत्तरी अमेरिका की प्रमुख नदियों में से एक है, यानी आर्थिक रूप से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस पर प्रमुख रूप से दो बांध बनाए गए हैं। इन बांधों का नाम क्या है? तो एक है ग्रैंड कुली बांध और दूसरे बांध का नाम है बोलबिले बांध। तो दो बांध स्थित है। इसकी कुछ सहायक नदियां हैं, जैसे कि स्नेक सहायक नदी है, कुटिने एक सहायक नदी है। अब हम बात करते हैं दसवीं नदी के बारे में, टेनेसी नदी। आपने मार्वल्स की मूवियां तो देखे ही होंगे, उसमें आपने देखा होगा कि आयरन मैन क्या कहता है कि चलोगे जालवेस टेनेसी। तो ये वही टेनेसी है। टेनेसी एक अमेरिका का राज्य है और वहां पर एक नदी गुजरती है, ओहियो नदी की एक सहायक नदी है, ठीक है। तो ये उत्तरी अमेरिका में ही है, कोई बहुत बड़ी नदी नहीं है, लेकिन इसकी सहायक नदी है और फिर इसी में आकर के मर्ज हो जाती है। तो ये उत्तरी अमेरिका के अमेरिका में स्थित है, यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में स्थित है। अब हम देखेंगे उत्तरी अमेरिका के जो प्रमुख रूप से प्रायद्वीप हैं, पेनिनसुला हैं, कौन कौन से हैं, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। कुछ मुख्य रूप से पेनिनसुला हैं, पहले उनके बारे में हम जान लेते हैं।
सबसे प्रमुख रूप से कौन सा प्रायद्वीप है तो पहले आप उसको देख लीजिए, जैसे कि फ्लोरिडा प्रायद्वीप। फ्लोरिडा प्रायद्वीप कहाँ है? तो उत्तरी अमेरिका में जो है, जो आपका यूएसए है, यूएसए का एक राज्य है फ्लोरिडा, उसी पर स्थित है। यहाँ एक सबसे खास चीज यह है कि जो मियामी बीच है वो इसी फ्लोरिडा पर स्थित है। एक फैशन नगरी है, पर्यटन केंद्र है, बहुत फेमस है। जो फास्फेट का भंडार है, यहाँ के पूरे क्षेत्र फास्फेट के भंडार पे है। जो भी आ, कलाकार होते हैं, जो ऑडिशन लिए जाते हैं, ऑडिशनिंग की जाती है, वो यहीं पर किया जाता है। यानी बहुत सारी कलाकृतियों का एक बहुत बड़ा हब है, क्षेत्र है ये। आप इसे स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। देखिए ये यही है फ्लोरिडा, ठीक है। तो ये फ्लोरिडा है, अमेरिका है, मैक्सिको, मैक्सिको की खाड़ी जस्ट बगल में। तो ये फ्लोरिडा है, यहाँ पर छोटा सा लिखा हुआ है मियामी बीच, ठीक है। तो ये मियामी बीच यहीं पर स्थित है। नेक्स्ट है लेब्राडोर प्रायद्वीप। तो लेब्राडोर प्रायद्वीप जो है ये कनाडा, कनाडा जो है, कनाडा देश, उसमें एक राज्य है क्यूबेक, उसी राज्य में ये स्थित है। लौह अयस्क के लिए ये बहुत प्रसिद्ध है। आप इसे स्क्रीन पर देख लीजिए। आप देख सकते हैं कि लेब्राडोर सागर है और इसी लेब्राडोर सागर के जस्ट बगल में ये है आपका लेब्राडोर तट। तो ये एक प्रायद्वीप है जो कि कनाडा में मुख्य रूप से पड़ता है। तीसरा प्रायद्वीप है बुथिया प्रायद्वीप। ये भी कनाडा का ही एक भाग है। आप कनाडा के उत्तर में देखेंगे तो बुथिया का प्रायद्वीप मिलेगा। दरअसल बुथिया की वहां पर एक खाड़ी स्थित है, वहीं पर यह स्थित है। ये खनिज संसाधनों के लिए बहुत प्रसिद्ध है। मैं आपको इसे मैप में दिखाता हूं, आप बड़े ध्यान से देखिए। यहाँ पर है बुथिया का प्रायद्वीप, ये ये जो क्षेत्र है ये बुथिया का प्रायद्वीप है और इसके जस्ट बगल में आप देख सकते हैं यहाँ पर ये बुथिया की खाड़ी है। तो बुथिया की खाड़ी और बुथिया का प्रायद्वीप कहाँ पर स्थित है? तो आप कह सकते हैं कि यह कनाडा के उत्तर में स्थित है। नेक्स्ट प्रायद्वीप है आपका युकाटन का प्रायद्वीप। ये भी बहुत प्रसिद्ध है युकाटन का प्रायद्वीप। दरअसल युकाटन की जो जल संधि है ये उसी से संबंधित है, ठीक है। आपने वो देखा होगा ना, काम्पेस की खाड़ी। मैं आपको पहले एक बार फिगर में अच्छे से भी समझा दूंगा। तो देखिए, इतना समझिए कि काम्पेस की खाड़ी और जो हांडूरास की खाड़ी है, इन दोनों के मध्य में स्थित है युकाटन प्रायद्वीप। यहां आप देख सकते हैं, रुकिए मैं आपको यहां पर लिख के बता दे रहा हूं, ठीक है। यहां देखिए, दरअसल यहां पर ये जो आपका एक खाड़ी आपको पता होगा, मैक्सिको की खाड़ी। तो जो मैक्सिको की खाड़ी है उसके जस्ट बगल में यहां पर एक और खाड़ी है, इसको हम बोलते हैं काम्पेस।
की खाड़ी। तो इस काम्पेस की खाड़ी के अगर आप थोड़ा सा बगल में देखें इस साइड में, ये वाला साइड, तो यहाँ पर एक और खाड़ी है, इसको बोलते हैं हांडुरास की खाड़ी। दरअसल हांडुरास एक देश है तो उसके बगल में ही है ये, तो हांडुरास की खाड़ी। तो हांडुरास की खाड़ी और काम्पेस की खाड़ी, इन दोनों के मध्य में स्थित ये जो प्रायद्वीपीय क्षेत्र आप देख रहे हैं ना, इसी को बोलते हैं यूकाटन प्रायद्वीप। यूकाटन प्रायद्वीप, तो ये यूकाटन प्रायद्वीप है। अब हम उत्तरी अमेरिका के विशेष तथ्य के बारे में जानेंगे। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो छूट गई थी उनको भी हम समेट लेते हैं। देखिए, उत्तरी अमेरिका में एक ह्यूस्टन जगह है, ठीक है। अमेरिका का सबसे बड़ा राज्य जो है टेक्सास, उस टेक्सास का एक आधुनिक नगर जो है उसका नाम क्या है? ह्यूस्टन। यानी ह्यूस्टन एक आधुनिक नगर है, वो भी किसका? टेक्सास का। यह देश का सबसे बड़ा बंदरगाह है। यही सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अमेरिका का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है, तो ह्यूस्टन है, जो कि किस राज्य में पड़ता है, तो आप कहिएगा टेक्सास में पड़ता है। नेक्स्ट हम देखते हैं रो नदी के बारे में। ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं, आप इसको याद रखिएगा, ठीक है, जो छोटी हुई चीजें हैं। रो नदी के बारे में, दुनिया की अगर हम सबसे शॉर्टेस्ट रिवर की बात करें, सबसे छोटी नदी की बात करें, तो वो उस नदी का नाम है रो नदी। ये कहाँ पर स्थित है, तो अमेरिका का एक राज्य है मोंटाना, मोंटाना राज्य के में ये बहता है और दुनिया का सबसे छोटा नदी है। इसकी कुल लंबाई कितनी है, तो इकसठ मीटर है, यानी 201 फीट इसकी टोटल लंबाई है। एक प्रमुख तथ्य और है एस्किमो। एस्किमो को जानते हैं, एस्किमो एक जनजाति है जो कि कुछ देशों में आपको ये पाए जाएंगे, जैसे ग्रीनलैंड है, कनाडा है, अलास्का है, इन देशों में पाया जाता है। एस्किमो जो है वो अपने लिए बर्फ का घर बना करके रहते हैं और उस बर्फ के बने हुए घर को हम नाम देते हैं इग्लू। उसको क्या नाम देते हैं? इग्लू। यानी बर्फ का बना हुआ जो घर है उनको इग्लू कहते हैं। आकार के दृष्टिकोण से अगर आप देखेंगे तो ये उल्टे कप के दिखाई देंगे। दरअसल यहाँ पर एक जानवर होता है जिसको बोलते हैं सील। तो उस सील नामक जानवर को ये लोग क्या करते हैं, मार करके, ठीक है, क्योंकि ये पूरा पूर्ण रूप से ये केवल जानवरों पर ही आत्मनिर्भर हैं, तो उस सीलों को मार करके उसकी खाल को कम से कम 50-60 सीलों को मारते हैं और फिर उनकी खाल को तंबू बनाते हैं, सिलते हैं और सिल करके जो तंबू बनाते हैं उसी तंबू को बोलते हैं ट्यूपिक। और उसी तंबू को क्या करते हैं, वो जो अभी जस्ट इन्होंने इग्लू जो बनाया था बर्फ का घर, उसके अंदर ये लोग क्या करते हैं, उसके भीतर उस खाल को उस दीवार से चिपका देते हैं और जो इसके जितने भी आप कह सकते हैं जो वसा होती हैं उसको वो जला देते हैं, ताकि इससे उनका घर अंदर से दीवारें जो हैं गर्म रहे। यानी दीवारों पर ये एक प्रकार का अस्तर चढ़ा देते हैं इसी, इसी के माध्यम से।
इनका मुख्य रूप से अगर हम बात करें भोजन का, आवास का, तो ये पूर्ण रूप से निर्भर होते हैं किनके ऊपर, जानवरों के ऊपर। ये एक खास प्रकार का हथियार इस्तेमाल करते हैं जो कि व्हेल नदी के हड, जो व्हेल मछली होती है उसी के हड्डियों से निर्मित है ये, जिसको ये बोलते हैं हारपून। दरअसल जब से इनके वहाँ गोरों का आगमन शुरू हो गया, जब जो टूरिस्ट आए गोरे जितने भी आए, तो अंग्रेज जब आए तो इन लोगों ने इनके संपर्क में आते ही कई सारी अच्छी चीज़ें तो सीखा ही इन्होंने, खास करके रहन सहन में बदलाव आया इनके, और इनके आवासों में कुछ बदलाव देखने को मिला, इनकी व्यक्तित्व में कुछ बदलाव दिखा, संस्कृति में बदलाव दिखा। लेकिन एक सबसे खास बात यह है कि इन लोगों के अंदर कुछ गलत चीज़ों की धारणा आई, जैसे कि इन्होंने अपने हथियार को, पुराने हथियारों को छोड़ करके बंदूक चलाना स्टार्ट कर दिया उनके संपर्क में, और मदिरा पान और नशा करना शुरू कर दिया। तो ये कुछ बुरी चीज़ें जो इनके अंदर आ गई। एस्किमो, अगर आपसे पूछा जाए कि एस्किमो का मतलब क्या होता है तो आप बता सकते हैं कि कच्चा मांस खाने वालों को क्या बोलते हैं, एस्किमो बोलते हैं। यानी जो लोग कच्चा मांस खाते हैं उसका अर्थ ही होता है एस्किमो। ये आज एस्किमो अगर आप देखेंगे तो आखेटक करने वाले जो शिकारी हैं उसमें दुनिया में सबसे श्रेष्ठ में आते हैं एस्किमो लोग। और इस समय तो ये इतना ज़्यादा गोरों से इतना ज़्यादा मिल चुके हैं कि आप कह सकते हैं कि कोई भी ऐसा परिवार नहीं है जिसके परिवार में गोरों का मिक्सचर नहीं मिलेगा आपको, यानी इतनी चीज़ें इनमें बदलाव देखने को मिली हुई है। अब हम बात करते हैं प्रेयरी के बारे में। उत्तरी अमेरिका में जो शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान पाए जाते हैं उन मैदानों को हम क्या बोलते हैं, प्रेयरी। दरअसल ये गेहूं के अत्यधिक उत्पादन वाला क्षेत्र है, ठीक है। यहाँ पर आपको काउ बॉयज मिल जाएंगे, वो जो घोड़े पर बैठे हुए टोपी लगा करके घूमते रहते हैं और मवेशी चलाते रहते हैं काफ़ी खूब क्षेत्रों में। तो ये काफ़ी हरा भरा क्षेत्र है। दुनिया में अगर हम बात करें सबसे बड़ा मक्के का उत्पादक देश तो वो अमेरिका है, तो वो भी इसी प्रेयरी क्षेत्र में पड़ता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस मक्के की बहुत बड़ी खेती की जाती है, इसीलिए इस पूरे क्षेत्र को मक्का की पेटी के नाम से भी संबोधित करते हैं। सैन फ्रांसिस्को के बारे में हम देखते हैं नेक्स्ट तथ्य है, ये कैलिफोर्निया राज्य में स्थित है अमेरिका के, जो कि मनोरंजन और फैशन के लिए विश्व फेमस है। सैन फ्रांसिस्को है, इसका जो एक प्रकार की खाड़ी है, इसके दोनों छोरों पर गोल्डन गेट बनाया गया है, जो कि एक छोर से दूसरे छोर को जोड़ने का काम करती है। टूरिस्ट प्लेस के लिए बहुत फेमस है, लोग यहाँ घूमने जाते हैं और देखने भी जाते हैं। नेक्स्ट है येलोस्टोनपार्क। ये येलोस्टोनपार्क कहाँ पर है? तो ये है उत्तरी अमेरिका में, अमेरिका जो देश है वहाँ का एक राष्ट्रीय पार्क है। देखिए दुनिया में अगर आप बात करें तो सबसे पहला नेशनल पार्क कोई है तो वो दुनिया का पहला नेशनल पार्क और अमेरिका का भी सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है? येलोस्टोनपार्क। कब स्थापना हुई थी? तो 1872 में यहाँ के राष्ट्रपति ने किया था, ठीक है। यहाँ की कई सारी चीज़ें थी और वहाँ पे कहते हैं कि यहाँ पे गर्म पानी के फुहारे छूटते हैं और लगभग 100 से लेकर के 150 फीट की ऊंचाई तक ये फुहारे ऊपर तक जाते हैं। तो आज रहा ये उत्तरी अमेरिका का, जिसको आपने देखा। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में आपको हम दक्षिणी अमेरिका से स्टार्ट करेंगे, यानी उत्तरी अमेरिका का चीज़ें खत्म हो गया। जो चीज़ें बच गई होंगी वो मैं वर्ल्ड का पूरा मैप लेकर के जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं पूरी दुनिया का, जो टॉप टॉप चीज़ें हैं, उसके बारे में भी अलग से आपको वीडियो बना के दे देंगे। तो आज के लिए इतना ही, और अपने मित्रों के पास इसे ज़रूर शेयर करें।